ये देखिए सब परियोजना है, पर्पस की बात नहीं, या प्रोजेक्ट मेथड है ये। देखिए प्रोजेक्ट मेथड, पर्पस भी एक कह सकता है, project method, P R O G T, project method है ये, प्रोजेक्ट मेथड। देखिएगा इसकी हिस्ट्री बड़ी, ये भी समस्या से संबंधित ही है। प्रोजेक्ट मेथड की बात करें, परियोजना विधि, परियोजन विधि या परियोजना विधि जैसे इसे कहते हैं, परियोजना विधि, ठीक है। ये देखें परियोजना विधि क्या है या प्रोजेक्ट मेथड क्या है, इसके बारे में जानते हैं। ये विधि जॉन डिवी के शिष्य विलियम किलपैट्रिक द्वारा विकसित की गई थी। देखिए, देखो इसकी, इसका कॉन्सेप्ट तो देखो, इसने शुरुआत की थी जॉन डिवी ने, ठीक है, लेकिन इसको कॉन्सेप्ट बेस बनाया इसके शिष्य जॉन डिवी का था किलपैट्रिक, उन्होंने, ठीक है, इसका कॉन्सेप्ट पूरा दिया, लेकिन इसके जन्मदाता जॉन डिवी कहा जाता है, ठीक है। इस विधि द्वारा एक विद्यार्थी स्वयं अपनी रुचि से अपने पाठ्यक्रम या विषय वस्तु अपनी क्रियाओं में रामजस स्थापित करते हुए सीखता है या अधिगम करता है। देखो देखो रामजस नहीं, क्रियाओं में सामंजस्य है, मिसप्रिंटिंग है, कुछ सामंजस्य स्थापित करता है जो दी जाती है उनके प्रति अपना सामंजस्य स्थापित करता है। देखो स्वयं की रुचि के एक प्रोजेक्ट आपको दे दिया जाता है किसी भी टॉपिक से लेकर, उस प्रोजेक्ट को लेकर आपको अपनी जो क्रिया है विषय वस्तु की, उसके अकॉर्डिंग अपना सामंजस्य दिखाना पड़ता है, उसी को लेके आपको ये प्रोजेक्ट दिया जाता है, आप प्रोजेक्ट तैयार करते हो। ये भी स्वयं सीख सकता है, इसे भी अधिगम कर। ये, ये विधि जॉन डीवी की अवधारणा पर आधारित है, किंतु इस विधि की विचारधारा विकसित करने का श्रेय उनके शिष्य किलपैट्रिक को जाता है, जैसा कि मैंने अभी बताया। देखिए परियोजना विधि की महत्वपूर्ण परिभाषाएं बहुत जनों ने दी है, उस परिभाषाओं की बात हम करते हैं कि प्रोजेक्ट मेथड है क्या, ठीक है। सबसे पहले इन्हीं के जो विचारधारा विकसित करने वाले थे किलपैट्रिक की बात करें। देखिए किलपैट्रिक, किलपैट्रिक ने क्या कहा परियोजना विधि या प्रोजेक्ट मेथड के बारे में। देखिए प्रोजेक्ट एक वो उद्देश्य कार्य है। देखिए उद्देश्य कार्य, हमेशा शब्द को पकड़िए, उद्देश्य वैसे बिना उद्देश्य के कुछ नहीं, आप फालतू में ऐसा नहीं दे सकते जिसका कोई उद्देश्य नहीं। उद्देश्य क्या हो सकता है, देखिएगा उद्देश्य है कि छात्रों में ज्ञानात्मक, भावात्मक ज्ञान उपयोग प्रयोग जैसे कौशल उनमें विकसित करने हैं। कोई अपना उद्देश्य होना चाहिए, जो कंटेंट हमने जो विषय वस्तु ली है उस विषय वस्तु का जो प्रोजेक्ट दिया उसका उद्देश्य होना चाहिए। देखिए क्या है प्रोजेक्ट, वो उद्देश्य कार्य, उद्देश्यपूर्ण कार्य। देखिएगा उद्देश्यपूर्ण कार्य है जिससे लगन के साथ सामाजिक वातावरण में किया जाता। देखिए लगन के साथ, लगन यानी पूरा अपना डेडिकेशन के साथ उस कार्य को करना है। सामाजिक वातावरण में, यानी कि एक उसको सामाजिक वातावरण प्रदान किया जाता है, अपने जो भी साथ सहपाठी जो होते हैं उनके साथ प्रोजेक्ट दे दिया जाता है, ये ग्रुप में भी दिया जा सकता है, अकेले को भी दिया जा सकता है, एक प्रोजेक्ट दिया जाता है। उनको एक सामाजिक वातावरण में, सामाजिक वातावरण का निर्माण, बोलचाल, अपने सामाजिक वातावरण में बच्चों के साथ कैसा व्यवहार करता है, अपने सहपाठियों के साथ कैसे बोलने करने, वार्तालाप का सारा तरीका एक सामाजिक गुणों का विकास करता है। तो देखिए अगली परिभाषा स्टीवेंसन क्या कहता है, देखिएगा स्टीवेंसन की परिभाषा, योजना एक समस्या मूलक कार्य। देखिएगा मैंने स्टार्टिंग में बताया प्रोजेक्ट मेथड की, मैंने क्या समस्या से संबंधित है, समस्या मूलक कार्य है जिसे प्राकृतिक स्थिति में पूरा किया। देखिए ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, हमेशा शब्दों को पकड़ने का प्रयास आप करें। टीचिंग मेथड और साइकोलॉजी जब आप पढ़ते हैं तो शब्द पकड़ने आपको आने चाहिए और इन शब्दों का मीन्स आपको जरूर आना चाहिए। देखिए योजना जो परियोजना है ना, परियोजना मेथड प्रोजेक्ट जो है समस्या मूलक कार्य है। देखिए क्या होती क्या है, ध्यान से समझिएगा, समस्या मूलक क्या कह रहा है ये। बच्चा कोई भी है, ग्रुप में भी हो सकता, अकेला भी हो सकता। एक बच्चे को एक नेचुरल एक समस्या दी जाती है और उस समस्या के समाधान के लिए उस बच्चे को बोला जाता है कि समस्या आपके सामने ये है और इस समस्या का समाधान आपको अपने स्तर पे करना है। ठीक है, टीचर उनको गाइडलाइन कर सकता है, निर्देश दे सकता है, ठीक है, पूरा हस्तक्षेप नहीं कर सकता, लेकिन उनको बता सकता है कि गाइडलाइन, दिशा निर्देश वो जरूर दे सकता है कि समस्या मूलक कार्य, एक समस्या दी जाती है और उसे एक नेचुरलिटी प्रदान की जाती है, उसे स्वतंत्र रूप से छोड़ा जाता है, उस समस्या को देखे कि समस्या का समाधान तुम्हें करना है। ठीक है, प्रोजेक्ट के माध्यम से एक, एक जो प्रोजेक्ट है वो एक समस्या ही दी जाती है प्रोजेक्ट के माध्यम से, उस, उस प्रोजेक्ट को, उस समस्या को पूरा करना होता है, उस समस्या को समाधान करना होता है, एक प्राकृतिक स्थिति में पूरा करना होता है। उसी तरीके से समस्या मूलक कार्य है जिसे प्राकृतिक स्थिति में पूरा किया जाता है। ठीक है, ये स्टीवेंसन कहता है। अगला देखिए बेलार्ड क्या कहता है, बेलार्ड भी है, बेलार्ड क्या कहता है, प्रोजेक्ट वास्तविक जीवन का एक छोटा सा अंश है जिसे विद्यालय में संपादित किया जाता है। वास्तविक जीवन का, देखिएगा ये वास्तविक जीवन आपको लगता है इसने क्यों इस्तेमाल किया होगा ये शब्द, सोचिए थोड़ा। चलो रहने दो, इतना कष्ट मत हो तो मैं बताता हूँ। वास्तविक जीवन क्या, वास्तविक जीवन में अपन जब जीवन जीते हैं तो हमें क्या पता जिंदगी में या जीवन में अनेक समस्याएं आती है, हर पल आती है, एक जाती है दूसरी आई जाती है। कईयों की जिंदगी तो जेठालाल की तरह होती है, आती जाती है, एक जाती है दूसरी आ जाती है। तो देखिएगा वास्तविक जीवन यानी कि वास्तविक जीवन में समस्याएं बहुत आती है। ठीक है, उन समस्याओं के समाधान की क्षमता हर एक में नहीं होती है। कुछ जल्दी कर लेते हैं, कुछ बाद में, कुछ उन समस्याओं से डर जाते हैं, कुछ उन समस्याओं से टूट जाते हैं। देखिएगा, अब इसका उद्देश्य जो बेलार्ड के अनुसार बहुत अच्छा लगा मुझे, देखिए। प्रोजेक्ट वास्तविक जीवन का, वास्तविक जीवन में समस्या होती है, उन समस्याओं का एक छोटा सा अंश ही है, जिसे विद्यालय में संपादित किया जाता है। विद्यालय में एक समस्या दे दी जाती है कि जीवन में तुम्हारे पास ऐसी ही समस्या आएगी, ठीक है। अब आपके सामने एक जीवन की समस्या ये प्रोजेक्ट ही है। हमारे सामने भी समस्या है, रीट को लेकर, सेकंड ग्रेड को लेकर, फ़र्स्ट ग्रेड को लेकर, सिलेबस नहीं है, रूम से दूर बैठे हैं, कोचिंग नहीं हो रही, तो अपने पास समस्या है, इसका समाधान भी होगा, निश्चिंत रहे। देखिए, हम अपने पास एक ये इसके अकॉर्डिंग बेलार्ड के अनुसार वास्तविक जीवन का एक छोटा सा अंश है ये। देखिए प्रोजेक्ट जो है, एक समस्या दे दी जाती है, उस समस्या को विद्यालय में संपादित किया जाता है कि ये समस्या आपके पास आ गई है और आपके पास ये विद्यालय का ये जो ग्राउंड है ये है, आप इसमें बैठिए और इस, इस समस्या का समाधान कीजिए, ये प्रोजेक्ट आपको दिया गया है, ठीक है। एक समस्या दी जाती है तो समस्या को आप समाधान कीजिए। इसका उद्देश्य इसी आधार पर हम क्या ले सकते हैं कि इस प्रोजेक्ट के माध्यम से भावी जीवन में आने वाली समस्याओं का सामना किस तरीके से कर पाता है, समस्याओं का हल किस तरीके से कर पाता है, उसी के लिए प्रोजेक्ट मेथड कार्य करता है, ठीक है। ये बात थी। अब चलिए प्रोजेक्ट मेथड, इसमें जो महत्वपूर्ण बातें वो देखें, क्या क्या प्रोजेक्ट मेथड की बातें देखें। इस विधि के अनुसार विद्यार्थी अपनी समस्या का हल स्वाभाविक रूप से खोजने की कोशिश करता है, समस्या का हल भी करता है। मैंने क्या कहा, बच्चे को एक समस्या दे दी जाती है, वो नेचुरलिटी, उसको स्वतंत्र छोड़ा जाता है बिना किसी प्रेशर के, उसको प्रेशराइज नहीं किया जाता। एक समस्या दे दी जाती है या आपके पास समस्या है, इसका समाधान करता करना आपको है। अब उस समस्या को खोजने की कोशिश करता है वो कि समस्या के बारे में हल क्या हो सकता है, कोशिश पूरी कैसे हो सकती है, समस्या कैसे हो जाएगी पूरी, इसके बारे में, और उस समस्या का हल करता है, ठीक है। ये हो गई बात। चलिए आगे। इस विधि में विद्यार्थी स्वतंत्र रूप से कार्य करता है, जैसे कि मैंने बता दिया, उसको प्रेशराइज नहीं किया जाता, बस एक गाइडलाइन जरूर दी जाती है, दिशा निर्देश दिए जाते हैं, बाकी उसको स्वतंत्र रूप से कार्य करना होता है। अपनी समस्या का हल अपने स्वयं के विचारों के आधार पर किया जाता है, विचार अपने होते हैं, बस एक समस्या जो है टीचर देता है प्रोजेक्ट के माध्यम से और अपने विचारों से उसको पूरा करना होता है। ये था, ये प्रोजेक्ट में विधि है ये। देखिए अगला क्या कह रहा है ये, इस विधि में सर्वप्रथम विद्यार्थियों को उद्देश्यों को स्पष्ट किया जाता है। देखो मैंने क्या कहा कि बिना उद्देश्य तो आप किसी को समस्या दे नहीं सकते, क्यों किसी बच्चे का माइंड खराब करना, बिना उद्देश्य के आप किसी को समस्या नहीं दे सकते। उद्देश्य क्या है, मैंने इसका पर्पज क्या देखिए, क्या उद्देश्य आपको दे दिया गया क्या जीवन में भावी में भविष्य जो पीढ़ी है उसमें जो आने वाली समस्या है भावी जीवन में क्या क्या हो सकती है, आप उसका समाधान निकाल पाते हैं। ये एक तरीके से समस्याओं को हल करने की एक स्किल डेवलप की जाती है इस प्रोजेक्ट मेथड के तहत। ये आपका उद्देश्य में नहीं है, आपका उद्देश्य अलग अलग प्रोजेक्ट का अलग अलग हो सकता है।
आप ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक किस तरह का उद्देश्य चाहते हैं कि उनमें डेवलपमेंट हो बच्चों में, तो ये उद्देश्य है। पहले सर्वप्रथम क्या किया जाता है प्रोजेक्ट मेथड में, आपके जो है उद्देश्य स्पष्ट किया जाता है, उसके पश्चात तत्पश्चात उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थी अपने उद्देश्य की प्राप्ति करते हैं, उद्देश्य की प्राप्ति करते हैं। उन उद्देश्य को भूला नहीं जाता, ध्यान में रखना पड़ता। देखिए अगला क्या कहता है, आगे क्या कहता है, इस विधि के द्वारा विद्यार्थी अपने अनुभवों के आधार पर कार्य करता दे, देखिएगा अनुभवों के आधार पर कैसे करेगा। उनको समस्या दी गई, ठीक है, अब समस्या दी गई, उसके पास पूर्व का अनुभव है, पहले का अनुभव है, वो उन अनुभवों को याद करेगा, ठीक है, उन अनुभवों को याद करेगा और उन अनुभवों को अब जो समस्या दी गई है उन समस्याओं में अप्लाई करने की कोशिश करेगा। उन अपने पूर्व अनुभवों के आधार पर वो उस समस्या को हल करने की कोशिश करेगा, ठीक है, ये बात। क्योंकि अनुभव द्वारा सीखे गए ज्ञान को विद्यार्थी कभी नहीं भूलता, कभी नहीं भूलता। अनुभव द्वारा ज्ञान जो सीखा जाता है वो स्थायी रहता है, ठीक है। ये विधि वास्तविकता के सिद्धांत पर कार्य करती है। आपको वास्तविकता पूरा प्राकृतिक वातावरण प्रदान किया जाता है, क्योंकि ये विद्यार्थी को इस प्रकार की शिक्षा प्रदान करती है जिससे फलस्वरूप अपने जीवन की समस्याओं का समाधान कर सके। हमने बात कर ली, बता दिया मैंने इसके बारे में। इस विधि द्वारा सभी विषयों का ज्ञान प्रदान किया जा सकता है, सभी विषयों का, कोई भी विषय हो उन, उनके बारे में समस्या दे दी जाती है, उन समस्या के बारे में ज्ञान प्रदान किया जा सकता है। ये देखिए, ये एक बाल केंद्रीय शिक्षा, देखिए बाल केंद्रीय शिक्षा कैसे हो गई कि सर ये बाल केंद्रीय शिक्षा हो गई, कैसे हो गई, देखिए क्यों। शिक्षक का कार्य क्या है इसमें, शिक्षक आता है, एक समस्या दे जाता है कि आपके पास ये समस्या है और आपका समाधान करना है। अब वो समस्या दे के टीचर तो निकल जाता है, ठीक है, अब उनको एक स्वतंत्र वातावरण प्रदान किया जाता है, ये समस्या आपके पास है, ठीक है, अब इसका समाधान आपको ही करना है। तो अब अपने पूर्व के अनुभव के आधार पर वो इस समस्या का समाधान करेगा, ठीक है, इस समस्या का समाधान वो करेगा। इस प्रकार से केंद्र में क्या रह गया, सेंट्रल में कौन है, बालक हो गया, तो बाल केंद्रीय शिक्षा हो गई, ठीक है, क्योंकि यहाँ सब कुछ जो करना है बच्चे को करना है, यानी कि जो है बालक को करना है, ठीक है। आगे चलते हैं। इस विधि में विद्यार्थी सक्रिय क्रियाशील रहते हैं, समूह में रहकर कार्य करना सीखते हैं, इससे उनमें आत्मविश्वास भी पैदा होता है। देखिएगा कैसे, मैंने क्या कहा, ये विधि एक अकेले को भी दी जा सकती है, समूह में भी दी जा सकती है। देखिएगा कैसे, एक विधि दिया जा, दी जाती है, जब आपको कोई समस्या दी जाती है और बोला जाता है कि इस विधि, ये जो समस्या है इसका आपको हल ढूंढना है, ठीक है। जब हल ढूंढना है तो दिमाग में रहता है कि इसको जल्दी से जल्दी निपटाना कार्य को, तो वो क्या रहेगा, एक्टिव रहेगा, क्रियाशील रहेगा, सक्रिय रहेगा, ठीक है, वो समस्या के समाधान करने की कोशिश करेगा। जब खुद एक्टिव रहेगा वो, ठीक है, और जब समूह में रहेगा तो एक दूसरे की हेल्प करने की कोशिश करेगा, उनकी हेल्प लेगा भी, उनके, उनके साथ अच्छे से व्यवहार भी करेगा, और जब एक बार उस समस्याओं का जब सामना कर लेता है, जब ग्रुप में या फिर अकेले भी, तो उसमें क्या आत्मविश्वास पैदा होता है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ, ये मैंने कर दिया तो आने वाली समस्याओं का सामना भी मैं कर सकता हूँ। इसी प्रकार प्रोजेक्ट मेथड आत्मविश्वास पैदा करता है। देखिएगा, विधि चाहे कैसी भी हो, हर सिक्के के दो पहलू की तरह गुण और दोष तो होते ही हैं। इस विधि के दोष क्या देखें, ये विधि बहुत अधिक समय लेती है, बहुत अधिक समय लेती है विधि। देखिएगा कैसे लेती है। एक समस्या दे दी जाती है कि अब सबका मानसिक स्तर एक साथ होता नहीं है, ठीक है। अब शिक्षक सम, समस्या देके बैठ गया, उसके बाद बच्चों पे छोड़ दिया। अब बच्चे उस समस्या का समाधान कब कर पाते हैं? एक दिन, दो दिन, यहाँ पर कहीं हफ्ता लगा सकते हैं, हफ्ता लगा सकते हैं। उस प्रकार से जब हम पाठ्यक्रम पूरा नहीं कर पाते हैं, समय अधिक लग जाता है। एक समस्या के पीछे हम कई दिन बर्बाद कर देते हैं। ये है, बहुत समय लगता है। इस विधि द्वारा समय पर पाठ्यक्रम पूरा नहीं हो पाता। मैंने कहा ना, एक समस्या दे दी जाए तो कहीं समय, कई हफ्ते लगा दिया तो पाठ्यक्रम पूरा नहीं होगा नहीं। संसाधनों की कमी रहती है, जिसके परिणाम स्वरूप ये विधि कार्य नहीं कर पाती। देखिएगा, कोई हमने समस्या दे दी, उसके साथ उनको सोर्सेज भी तो देने पड़ेंगे ना, संसाधन भी तो। भाई उनके पास सामान होगा तभी वो समस्या का समाधान कर पाएगा। अब हर एक स्टूडेंट के पास या हर स्कूल्स में ऐसी व्यवस्था नहीं होती संसाधनों की, जिसके कारण ये विधि सही तरीके से काम नहीं कर पाती। देखिएगा, अब अगला ये जो प्रोजेक्ट मेथड है, इसके स्टेप क्या क्या, अगर हम इसको अप्लाई करते हैं क्लास में, स्कूल में, तो हमें कौन कौन से स्टेप, यानी कि इसके पद जो है, चरण जो है, कौन कौन से स्टेप इसके सोपान को हमें पूरा करना पड़ेगा, इन सोपान से होकर ये विधि पूरी होती है। देखिएगा, सबसे पहले कार्यक्रम योजना बनाना। देखिए प्रोजेक्ट का क्या नाम, प्रोजेक्ट परियोजना योजना। सबसे पहले हम एक प्रोग्राम तय करेंगे, ठीक है, उसकी योजना बनाएँगे, पूरी प्लानिंग करेंगे कि हमें कैसा करना है, किस हिसाब से करना है, उद्देश्य क्या रहेगा, ठीक है, आ, कि कितने बच्चों को देना है, कितनों को नहीं देना है, उनका वातावरण नेचुरलिटी कैसी देनी है, समस्या कैसे दी जानी है, समय क्या दिया जाना, ये सारी व्यवस्थाएँ करके हमें एक कार्यक्रम बना बनाया जाना चाहिए और एक योजना पूरी बनाई जाती है, ठीक है। सबसे पहले कार्यक्रम या योजना बनाना, पहले पहला स्टेप ये हो गया इसका। देखिएगा, दूसरा, हमने योजना बना ली, अब योजना बनाने के बाद क्या उनको अप्लाई करना, उन योजना को क्रियान्वयन करना भी है। क्या आपने ये ये बना लिया कि इस ये टीचर काम करेगा, इन इन बच्चों को ये दिया जाएगा, ठीक है, आपने ये योजना में ये भी बना लिया कि रिसोर्सेज ये दिए जाएँगे, लेकिन उनको कार्यान्वयन करना ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। सेकेंड स्टेप हमने कार्यान्वयन है, उनको उसके बाद अप्लाई करना। थर्ड क्या है, थर्ड स्टेप इसका क्या है, मार्गदर्शन प्रदान करना। मैंने क्या कहा, टीचर जो है समस्या उनको दे देंगे, ठीक है, एक गाइडलाइन जरूर देंगे वो, ठीक है, मार्गदर्शन करेंगे कि बच्चों तुम्हें ये समस्या इस तरीके से करनी है और ये समस्या इस प्रकार की है, मार्गदर्शित करेंगे उनको। लास्ट में क्या है, मूल्यांकन। आपने समस्या देखो, सबसे पहले क्या योजना बना ली, उसके बाद उनको क्रियान्वित कर दिया, फिर उनको थोड़ा मार्गदर्शित भी कर दिया कि बच्चों तुम्हें ऐसा कार्य करना है, ठीक है। उसके बाद बच्चों ने कैसा कार्य किया है, कैसा नहीं किया है, उन समस्या जो उद्देश्य था अपना वो उद्देश्य पूरा हो पाया या नहीं, ये उस चीज का मूल्यांकन भी आपको करना पड़ेगा। ये चीज है। देखो इस प्रकार इस विधि द्वारा बालक व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त करते हैं। देखो व्यवहारिक ज्ञान मैंने क्या कहा, कैसे रहेगा, शब्द को पकड़े हर चीज को। व्यवहारिक ज्ञान कैसे, ये हमें सबसे पहली बात है समस्या दी जाती है, ग्रुप में भी दी जा सकती है, अकेले भी दी जा सकती है, और हमें समस्या के साथ नेचुरलिटी स्वतंत्रता प्रदान की जाती है। जब हम बच्चों से घुल मिलते हैं समस्या समाधान के लिए, किसी बच्चे से कोई हेल्प लेते हैं, उससे गाइडलाइन लेंगे, उससे पूछेंगे, उस, उसके साथ हम वार्तालाप करेंगे, उसके साथ बातें करेंगे, तो क्या हमें क्या व्यवहारिकता का गुण आएगा, उसके साथ बोलचाल सामाजिकता का गुण आएगा। उसी प्रकार हम व्यवहार कैसा करना है वो सीख जाएँगे, व्यवहारिकता आ जाएगी हमें, ठीक है। दूसरी बात, निरंतर क्रियाशील रहते हैं, क्योंकि जब हम किसी समस्या का समा-, समाधान करते हैं तो हम एक्टिव रहेंगे, बच्चे जब जो है वो एक्टिव रहेंगे, इसलिए क्या उनमें चिंतन शक्ति, उनमें चिंतन शक्ति का विकास होगा, ठीक है। वो तर्क करना सीख जाएँगे, तर्क वितर्क वगैरह सब चिंतन करने का उनमें है जो विकास होगा, ठीक है। एवं आपसे सहयोग करना सीखते हैं, क्योंकि सहयोग करना कैसे सीखेंगे देखिएगा, क्योंकि जब ग्रुप में रहेंगे एक दूसरे का सहयोग करेंगे ना, ग्रुप में यही तो सीखेंगे, सामाजिकता का भाव, सहयोग, सद्भावना की भावना सीखेंगे, तो एक दूसरे के साथ सहयोग करना सीख जाते हैं। साथ ही रुचि के अनुसार कार्य करना भी, और उनका पता चल जाता है कि मेरी रुचि किसमें, उस प्रकार वो अपना कार्य भी करना सीख जाते हैं। ये, ये बात थी। देखिए अब स्टेप की बात थी, हमने इस प्रोजेक्ट मेथड के स्टेप की बात की। अब क्या स्टेप है इसका, देखिए प्रक्रिया, इसका प्रोसेस क्या है। हमने बात की स्टेप की कि स्टेप क्या क्या है, पद क्या थे, सोपान क्या थे। अब देखें प्रक्रिया क्या है इसकी, ये प्रक्रिया हम पूरी कैसे करेंगे उसका देखिए, देखिए क्योंकि हम डायरेक्ट तो है नहीं अप्लाई कर दिया, कोई समस्या दे दी, ठीक है। देखिए कैसे, सबसे पहला प्रक्रिया का जो चरण है वो देखिए समस्या का पता लगाना। अपने पास जीवन में बहुत सारी समस्या होती है, ठीक है, वो समस्या है क्या, समस्या है क्या, इस चीज का पता लगाना प्रोजेक्ट मेथड का प्रक्रिया का पहला चरण ये है कि हमें समस्या क्या है, इस समस्या का पता लगाना है। सेकंड, समस्याओं में से एक का चुनाव करना। देखो जैसे कि हमने एक चीज देखी आ, क्लास में, जैसे कि ये बच्चे की लगभग क्लास की पूरी समस्या है, ठीक है। अब दस समस्या, हमने समस्या का पता लगा लिया कि इनके पास दस समस्याएँ हैं। हम सारी समस्या को एक साथ तो खत्म नहीं कर सकते, सारी समस्या को एक साथ तो हल कर नहीं सकते, इसलिए उन समस्याओं में से एक ऐसी समस्याओं का चुनाव करेंगे जो अपने हिसाब से महत्वपूर्ण हो, ठीक है। देखो हो गई, एक, एक समस्या का चुनाव कर लिया, सबसे पहले समस्या का पता लगा लिया, फिर हमने एक समस्या का चुनाव कर लिया। उसके बाद उस जो हमने समस्या बनाई है ना, उसकी रूपरेखा बनाएँगे कि समस्या किस तरीके से है, ठीक है, उसकी पूरी रूपरेखा तैयार करेंगे। रूपरेखा किस लिए? ताकि उसको हल कर सके समस्या को। देखिए, अब विधि का प्रयोग करना, अब प्रोजेक्ट विधि में भी ये विधि की इसमें कौन सी विधि अप्लाई की जाए जिससे ये जो हमने समस्या दी है इस इस समस्या को हम पूरा कर सकें, ठीक है। तो हम एक विधि का प्रयोग करेंगे, उसके बाद विश्लेषण करेंगे। हमें सब तरीके से देखना पड़ेगा कि इसमें रिसोर्सेज ये है, ये है, ठीक है, हमने ये विधि अप्लाई की, अगर इसके इसको अप्लाई करते तो ये हो सकता है। सारी चीजों का विश्लेषण करेंगे एक तरीके से, उसका निरीक्षण करेंगे कि नहीं वास्तव में ये चीज यहाँ साबित हो सकती है, सही है या नहीं है, ठीक है। अब उन्होंने विधि का प्रयोग कर लिया, जब बच्चों ने जब किया उनका विश्लेषण करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, देखिए लास्ट स्टेप मूल्यांकन करेंगे। अब मूल्यांकन कैसे, जो हमने समस्या दी थी उस समस्या और अपना जो उद्देश्य था वो उद्देश्य ये बच्चे पूरा कर पाते हैं।